सर क्या कुछ सेठ जी क्या कहेंगे क्या कहेंगे? सर क्या कहेंगे? देखिए ये नजारा। सर क्या कहेंगे? कुछ परेशानी भी है सर। क्या कहिएगा क्या कहिएगा?
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar. में हूं आपके साथ असलम अब्बास। JDU MLC radhacharan seth को ईडी ने लंबी पूछताछ के बाद गिरफ्तार कर लिया है, जिसके बाद ईडी दफ्तर में उनको रखा गया था। लेकिन इसी बीच ईडी दफ्तर के बाहर radhacharan seth के समर्थक इंतजार कर रहे थे, लेकिन ईडी के अधिकारी, ईडी के जो कर्मचारी थे, उन्हें दफ्तर से बाहर निकालकर सीधे गाड़ी में बैठा देते हैं। वीडियो और तस्वीर में आप देखिए, यही वो वक्त था, इसी वो समय जब गाड़ी में बैठ रहे थे radhacharan seth, तो उनके समर्थक और सुरक्षा कर्मियों के बीच में हल्की फुल्की झड़प हो गई है। आप जैसा कि तस्वीर और वीडियो में देख भी रहे हैं किस तरीके से उनके समर्थक नाराज हो गए। हालांकि मीडिया के सवाल पर radhacharan seth कुछ भी बोलते हुए नजर नहीं आए। कई तरह के सवाल पूछे जा रहे थे मीडिया कर्मियों के द्वारा से, लेकिन उनके समर्थकों की भीड़ और हुजूम ने मौके पर अफरा तफरी का माहौल कायम कर दिया। इस वीडियो को जरा आप देखिए।
सर क्या कुछ सेठ जी क्या कहेंगे क्या कहेंगे? सर क्या कहेंगे? देखिए ये नजारा। सर क्या कहेंगे? कुछ परेशानी भी है सर। क्या कहिएगा क्या कहिएगा?
तो अभी आपने इस वीडियो में देखा है कि इस तरीके से radhacharan seth को ईडी दफ्तर से निकालकर गाड़ी में बैठाया गया है और उनको जहां ले जाना था निर्धारित यानी कि एमपी एमएलए कोर्ट में जो पेशी की बातें हो रही थी, शायद वहीं उनको ले जाया गया है। लेकिन किसी भी तरीके के मीडिया के सवालों का जवाब radhacharan seth ने नहीं दिया है और उनके समर्थक इस बात के इंतजार में थे ताकि सेठ जी से उनकी मुलाकात हो जाए, उनकी कुछ बात हो जाए, कुछ कुछ बोल दें, कुछ कह दें। इन तमाम तरह की बातों को लेकर वो लोग वहाँ पे जमे हुए थे। वो लोग काफ़ी देर से इंतजार कर रहे थे, लेकिन बिना कुछ बात किए हुए radhacharan seth को ईडी के कर्मचारी लेकर चले गए। इसी के दौरान इस तरह की घटनाएं देखने को मिली है। बात अगर radhacharan seth की करें तो मौजूदा समय में जेडीयू से एमएलसी हैं और उन पर आय से अधिक और बालू में अवैध रुपये से कमाई का आरोप लगा है, जिसके मामले में ईडी की टीम उनसे लगातार पूछताछ कर रही थी। radhacharan seth के बेटे कन्हैया कुमार और बेटी से भी ईडी की टीम ने पूछताछ की थी और पटना, आरा सहित कई ठिकानों पर छापेमारी भी हुई थी और छापेमारी और पूछताछ के बाद आखिरकार उनकी गिरफ्तारी हुई थी, जिसके बाद अब उन्हें कोर्ट में पेश किया जाना है। तो ये वीडियो, ये तस्वीर आप ईडी दफ्तर के बाहर की थी जो मैंने आपको दिखाया है, आपने भी देखा है। आप अपनी राय क्या रखते हैं इस वीडियो तस्वीर के बारे में, radhacharan seth की गिरफ्तारी के बारे में हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इस गिरफ्तारी से।
मौजूदा महागठबंधन सरकार को कितना नुकसान होने वाला है या कहें विपक्ष को कितना फायदा होगा? इन तमाम तरह के सवालों का कमेंट के रूप में जवाब हमें ज़रूर भेजिएगा। तब तक के लिए बने रहिए Live Bihar के साथ। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।